हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। JSSC SAHAAYAK AACHARYA 2024 के बारे में बात करेंगे कि पेपर 2, 3 और 4 की जो परीक्षा है, जो एग्जाम है, वो कब तक आपको देखने को मिल सकता है। पहली बात। दूसरी बात कि क्या परीक्षा केंद्र फिर से जो है एक जहां पे आपने पेपर 1 दिया था वहीं पे आपका पेपर 2, 3 और 4 कॉन्जिक्यूटिवली होने वाला है या फिर अदर जो अलग अलग जगहों पे आपको जो है सेंटर दिया जाएगा, इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। और बाय the way आपका जो भी डाउट रहता हो वो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं देखता हूं कि वीडियो बनाने के बाद बहुत सारे लोगों के मन में बहुत सारे सवाल आते हैं, तो प्लीज़ मेक श्योर नीचे कमेंट करके आप जो है सवाल को अपना पूछ लीजिए। तो एक डेडिकेटेड वीडियो मैं अलग से बना दूंगा जहां पे आपके सारे सवालों को सिर्फ क्वेश्चन एंड आंसर हम लोग करेंगे, क्यू एंड ए कर लेंगे। आप सवाल पूछ सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में। दूसरी बात देखिए, हुआ क्या है ना कि अभी लो-, लोगों के कमेंट सेक्शन में कमेंट आ रहे हैं कि कटअप पे एक वीडियो बनाई जाए। तो अगर आपको लगता है कि हाँ कटअप के ऊपर एक वीडियो बनाई जाए तो नीचे कमेंट करके कटअप आप जरूर लिखेंगे। देखिए मैं आपको बता देता हूं, मैं कटअप के वीडियो बनाने के बिल्कुल सख्त खिलाफ हूं, लेकिन आप लोगों की डिमांड ही इतनी आ रही है कि मैं एक रफ आइडिया आपको देना चाहता हूं रिगार्डिंग कटऑफ वीडियो। तो बिल्कुल कटअप देखो, जिसके पास डेटा नहीं होगा, लोगों के ओपिनियन पोल नहीं होंगे, जेन्युइन ओपिनियन पोल नहीं होंगे, तब तक वो कोई भी जो है कटऑफ के बारे में नहीं बता सकता है। मैंने याद है मुझे बीपीएससी जब टीआरई 1 हुआ था 1 टू 5 के, तो सारे कटऑफ के जो एग्जिट पोल थे वो धराशायी हो गए थे, ऐसा आप समझ लो। तो इसलिए मैं कटऑफ के वीडियो नहीं बनाना चाहता हूं, लेकिन एक रफ आइडिया आपको दूंगा, उसे कटऑफ की वीडियो मैं नहीं कहूंगा, रफ आइडिया कहूंगा, ठीक है। तो ये हो गई बातें। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको एक नोटिफिकेशन की ओर लेकर चलना चाहता हूं, वहां से जो है चीजें आपके आपको जो है समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए यहां से आप देख पाओगे, सबसे पहले देखिए ये जो नोटिफिकेशन है, सबसे पहले ये देख लो आप, ये जो नोटिफिकेशन है झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य, जो कि सूचना संख्या 38 थी और ये 6/6/2024 को नोटिफिकेशन आई थी। इसमें जो बातें बताई गई है उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको समझाऊंगा। और कुछ विद्यार्थियों के पर्सनल एक्सपीरियंस जिनको मैंने लाइव देखा है, जिनके साथ मैंने समय बिताया है, उन क्लास 1 टू 5 में उनका सेंटर कहाँ कहाँ पे गया था, उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो बना रहा हूँ। बिल्कुल ऑथेंटिक प्रूफ के साथ मैं वीडियो आपके साथ जो है सामने रख रहा हूँ। बाय the way मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, जो लोगों ने करंट की वीडियो अभी तक नहीं देखी है, जाकर फटाफट देख लीजिए, चैनल पे रखी हुई है, आपका एग्जाम में बहुत ही फायदा देगा करंट अफेयर्स की वीडियो, जिसमें मैंने जुलाई से लेकर के दिसंबर तक के करंट अफेयर्स को करा रखा है, जुलाई से दिसंबर तक के करंट अफेयर्स को करा रखा है। तो प्लीज मेक श्योर जुलाई वाले से लेकर के दिसंबर के करंट अफेयर्स मंथली अलग अलग से, और एक मैराथन भी करा रखा है, तो उन दोनों वीडियो को जाकर आप देख लीजिए, आपका कंप्लीट रिविजन हो जाएगा रिगार्डिंग करंट अफेयर्स। ये तो वही पहली बात। दूसरी बात, आज रात तक आपको जो है टॉप 100 एक जो है स्टैटिक्स जीके का वीडियो मिलेगा, जिसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे पेपर 3 के करंट अफेयर्स के लिए। करंट अफेयर्स के अलावा जो स्टैटिक्स जीके होता है, इतिहास, भूगोल, संविधान, अलग-अलग जो टॉपिक, वेरियस टॉपिक आपके सिलेबस में दिया है, उसके अकॉर्डिंग मैं जो टॉप 100 की वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगा, वहां से जो है हम लोग बात करेंगे इसके रिगार्डिंग, ठीक है। अब देखिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं पे सबसे पहले यहाँ से आप देख लो, यहाँ पे लिख दिया गया है कि क्लास वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए जो अलग अलग एग्जामिनेशन डेट है, बारह छः से क्लास वन टू फाइव का एग्जाम है जो कि कंप्लीट हो चुका है। सिक्स टू एट का तेईस से लेकर के उनतीस तक जो है एग्जाम डेट आपका चलने वाला है, यानी कि कल भी एक एग्जाम होगा। आज अट्ठाईस है तो कल उनतीस को भी एक पेपर आपका कंडक्ट कराया जाएगा, पेपर वन। अब देखिए पेपर वन में सभी लोगों का पेपर हो रहा है, याद रखिएगा ये सिर्फ हिंदी का पेपर नहीं हो रहा है। पेपर वन में जिन लोगों ने हिंदी रखा था उनका भी एग्जाम हो चुका है, जिन्होंने इंग्लिश रखा था उनका भी एग्जाम हो चुका है, और कुछ लोगों का बाकी होगा, ऑब्वियस सी बात है आज और कल उनका एग्जाम होना है। और कुछ लोगों का संस्कृत का पेपर होगा, उनका भी जो है पेपर होने वाला होगा। खोट्ठा भी रखा होगा लोगों ने, कुरमाली पंचपरगनिया हो, तो इन सभी का एग्जाम कल तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद देखिए दो से तीन दिनों के अंदर अंदर जो है ये नोटिफिकेशन निकालेंगे। अगर उनतीस से दो दिन आगे आप देख लो तो तीस, इकतीस या एक हो जाता है, तो आपको जो है दो या तीन जुलाई को, लगभग लगभग दो या तीन जुलाई को एक नोटिफिकेशन दिखेगा इसी तरह का, एक सूचना, आवश्यक सूचना संख्या, और उसमें बता दिया जाएगा कि फलाने फलाने तारीख से आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाने वाला है। और जहां तक की सूचना है मुझे, जहां तक अंदर से जो खबर है, ऑफिस से जो खबर है, उसके अकॉर्डिंग आप इतना समझ लो, सूत्रों के हवाले से जो खबर है वो यही है कि आपका एग्जाम जो है सात या आठ जुलाई से फिर से स्टार्ट हो जाएगा। किसकी बात हो रही है यहाँ पे, सात से आठ जुलाई का, तो याद रखिएगा ये पेपर टू और थ्री, आपका याद रखना है इस बात को कि पेपर टू और थ्री सेम डे ही एग्जाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा, जैसा कि क्लास वन टू फाइव में किया गया है। हो सकता है यहाँ पे चेंजेस हो, मैं देखो कोई भी बात को हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं बोल सकता, क्योंकि मैं जेएसएससी ऑफिस में ना काम करने वाला हूँ, ना ही रिव्यू मीटिंग में या फिर जेएसएससी का अध्यक्ष हूँ जहाँ पे सारी बातें मेरे साथ डिस्कस की जाती है और मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मैं बस जो दो और दो है उसे बाईस बनाने की कोशिश करता हूँ, दो और दो चार तो आपको पता ही है। अब आगे देखिए, ये पेपर टू और थ्री के बारे में मैंने आपको बात बता दी कि ये एग्जाम जो है आपका सात से आठ जुलाई से स्टार्ट होगा और कॉन्जिक्यूटली पाँच या छह दिनों तक चलेगा या दस दिनों तक भी ये चल सकता है, पेपर टू और थ्री। अब देखिए पेपर फोर के बारे में बात कर लेते हैं। देखो सिंस सभी का पेपर अलग अलग है तो देखिए पेपर फोर का जो एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, मुझे जहां तक लग रहा है कि जिनका जैसे कि सपोज कर लो साइंस ग्रुप है, जिनका साइंस ग्रुप है, मैथ और फिजिक्स वाला ग्रुप है, उनका एग्जाम सेम डेट में कराया जाएगा, ठीक है, सेम डेट में इनका एग्जाम ले लिया जाएगा। और सपोज कर लेते हैं जिनका एसएसटी है, उनका सेम डेट में जो है एक ही सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ताकि नॉर्मलाइजेशन करने की नौबत ही नहीं आए, एक ही शिफ्ट में सबका एग्जाम हो जाएगा तो नॉर्मलाइजेशन वाली बात यहाँ पे आएगी नहीं। अब एक और बात देख लेते हैं, जिनका जेडबीसी है, जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री है, उनका भी एग्जाम एक साथ ये कंडक्ट कराएंगे साइंस वाले टीचर का। जिनका हिंदी सब्जेक्ट है उनका भी एक दिन एग्जाम करा लेंगे। इंग्लिश के भी साथ भी जो है सेम कंडीशन रहने वाली है। तो ये इन चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया कि पेपर टू और थ्री एक ही दिन कंडक्ट करा जाएगा और पेपर फोर जिन भी सब्जेक्ट ग्रुप ग्रुप का है उनका एक ही दिन एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। और पेपर फोर का जो एग्जाम है वो देखिए मिड जुलाई तक जाएगा, वो जो है मिड जुलाई तक आपका एग्जाम जाने वाला है। कहाँ तक? मिड जुलाई तक ये एग्जाम आपको देखने को मिलेगा। और याद रखिएगा, अब देखियो परीक्षा केंद्र के बारे में, देखो मैंने एक, एक मिनट यहाँ पे थंबनेल पे आप लोगों को बताया था कि एग्जाम सेंटर क्या अलग अलग सेंटर पे एग्जाम दिया जाएगा या एक ही सेंटर पे? तो देखिए, इसके बारे में मैं आपको एक बिल्कुल ऑथेंटिक और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। यहाँ पे किसी तरह की अटकलबाजी नहीं है। ये देख लो, सबसे पहले जो आपका सेंटर एग्जाम सेंटर होने वाला है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, एग्जाम सेंटर जो आपका होगा वो अलग-अलग सेंटर पे एग्जाम लिया जाएगा। जैसे कि सपोज कर लो, कभी-कभी क्या होगा, सिटी को चेंज किया जा सकता है। बिल्कुल ये ये जो है एक्सट्रीम लेवल पे होता है, सिटी को ही चेंज कर देंगे ये। या हो सकता है कि सिटी सेम रहे, सिटी जो है सेम रहे, सिर्फ और सिर्फ क्या हो, एग्जाम सेंटर जो है क्या कर दिया जाए, इसे चेंज कर दिया जाए, इसे जो है चेंज कर दिया जाए। और हो सकता है कि आपका दूसरे सेंटर पे, आई I mean mean, जो दूसरा एग्जाम सेंटर है दूसरे सिटी में आपका एग्जाम दिया जाए। अब इसको लेकर क्या प्रूफ है या फिर क्या थ्योरी है वो भी मैं आपको साथ, आपके साथ जो है साझा कर देता हूं। तो देखो, क्लास वन टू फाइव में बहुत सारे बच्चे का जो एग्जाम सेंटर है वो एक ही जगह पे था, एक ही एग्जाम सेंटर और एक ही सिटी, दोनों सेम था। ऐसा अभी बहुत सारा केस देखने को मिला है। और कई कई केसेस में यह हुआ है कि सिटी सेम रहा है और एग्जाम सेंटर को क्या कर दिया गया है, चेंज कर दिया गया है, यह भी हुआ है। और तीसरी बात यह भी कर दी गई है कि आपका सिटी को ही चेंज कर दिया गया है, तो ऑब्वियस सी बात है आपका एग्जाम सेंटर भी चेंज हो जाएगा। जैसे कि किसी का जमशेदपुर में एग्जाम सेंटर था तो उसे जो है हजारीबाग भेज दिया गया है या फिर रांची भेज दिया गया है। तो ये चीजें जो है देखने को मिली थी पिछले वन टू फाइव में। तो ये जो सारी प्रोसेस है वो फिर से जो है दोहराई जा सकती है क्लास सिक्स टू एट के लिए। अब देखिए, जाते जाते फिर से आप लोगों की एक बार मैं राय लेना चाहता हूं। अगर आपको लगता है कि हाँ कट ऑफ के ऊपर एक वीडियो बनाई जानी चाहिए तो नीचे कमेंट करके कट ऑफ आप लिखिएगा, तो इसके ऊपर एक एग्जाम के रिगार्डिंग जो है वीडियो बनाई जाएगी। अगर आपको लगता है तो ठीक है, अदरवाइज हम लोग इस पर आइडिया को ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। और जिन लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें और इसे अपने दोस्तों के साथ या फिर फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इसे शेयर जरूर करें। व्हाट्सअप या फिर टेलीग्राम, जहां भी एजुकेशनल ग्रुप में आप एक दूसरे के साथ डिस्कस करते हो, वहां पे इस वीडियो को साझा जरूर कर दें। तीसरी बात, अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.